हाँ जी, तो कैसे आप सब लोग बढ़िया होंगे यार। तो आज का जो टॉपिक है ना, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक, और मान के चलो इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है, मैंने प्रॉपरली करा दिया इस चैप्टर को। Water Tap वाले क्वेश्चन या Time Work Related Question, इस टाइप के क्वेश्चन करने के लिए छोटी-छोटी कुछ चीज़ों की नॉलेज होना जरूरी है, वो हम एक बार देखते हैं, ठीक है। समझना ध्यान से सिचुएशन को, फिर आप क्वेश्चन कर पाओगे। अगर आप डायरेक्टली क्वेश्चन करने की उम्मीद करोगे तो कभी याद नहीं रहने वाला क्वेश्चन ये, ठीक है। मान लो आपके पास दो लोग हैं, ए और बी, समझ रहे हो। ये वन आवर में अगर टास्क दिया हुआ है, कुछ टाइपिंग वाइपिंग करने का मान लो टास्क दिया हुआ है इनको, तो वन आवर में मान लो ये टेन पेज लिखता है, समझना इस बात को ध्यान से, और ये वन आवर में सेवन पेज लिख पाता है। स्पीड में फ़र्क है दोनों के अंदर, ठीक है। तो मुझे बताओ, जब ये दोनों का वन आवर का काम निकाल रहा हूँ मैं, वन आवर में इसका काम इतना है, वन आवर में इसका काम इतना है, और आपने दोनों लोगों को एक साथ काम पे अगर लगा दिया तो ऑब्वियसली वन आवर में आपको ज़्यादा प्रोडक्ट मिलेगा। हाँ सर, अगर दोनों लोग एक साथ काम करेंगे तो टोटल वन आवर के अंदर, मतलब आपने क्या करा कि पहले दिन आपने बुला के देखा, यार मैं एक को बुलाता हूँ, देखता हूँ कितना काम करता है, देखा उसने टेन पेज लिख के दिया आपको। फिर सेकंड डे आपने बी को बुलाया, जरा इसकी चेकिंग करते हैं कितना काम कर सकता है, इसने आपको सेवन पेज लिख के दिए। आपने कहा यार मुझे तो ना जल्दी पेजेस कंप्लीट कराने, काम करते दोनों को एक साथ लगा दे तो, तो आपने दोनों को जब एक साथ लगाया तो आपको एक घंटे में टोटल कितना काम मिलेगा? तो सर एक घंटे में दस पेज ये लिख के देगा, सेवन पेज ये लिख के देगा, यानी कि ten plus seven, seventeen pages आपको मिलने लगेंगे। यानी कि जब दो लोगों का इंडिविजुअली एक एक घंटे के काम को या वन वन मिनट के काम को या वन वन डे के काम को ऐड करते हैं तो ओवरऑल वन डे में काम उतना ही ऐड होता चला जाता है। बात समझ में आई पहली बात, ठीक है। ये कुछ ऐसा ही हो गया कि मान लो आपके पास में कोई बकेट है, इस बकेट में आपने पाइप वन छोड़ा, या आपके टंकी मान लो, ये जो पाइप है ये पाइप इसको भर सकता है फिफ्टीन मिनट में अगर अकेला लगा हो तो। फिर आपने क्या करा, एक दूसरा वाला पाइप छोड़ के देखा जिसका मुंह थोड़ा सा बड़ा था, इसके कंपैरिजन में इसका मुंह थोड़ा छोटा था, ठीक है। इसको छोड़ के देखा और यहाँ से जब पानी गिरने लगा इसको बंद करके रखा। अगले दिन आप चेकिंग कर रहे हो वापस से कि ये कितनी देर में भरता है, पता लगा इस बंदे ने तो भाई साहब आपका एट मिनट में भर के दे दिया। अब आप खुद सोचो कि फिफ्टीन मिनट में ये भरता है, एट मिनट में ये भरता है, अगर हम दोनों को एक साथ छोड़ दें, दोनों को ऑन करके, तो ऑब्वियसली आपको कम टाइम लगेगा भरने के अंदर, क्योंकि ये भी एफर्ट लगा रहा है इसको भरने का और ये भी एफर्ट लगा रहा है भरने का। क्या ये बात समझ में आई? टुकड़ों टुकड़ों में समझ चलो, फिर अपन उसके ऊपर चलेंगे, ठीक है। थर्ड चीज आपको ये समझने वाली बात है, ध्यान से सुनना, कि अगर आप किसी काम को, ठीक है, फाइव आवर में अगर किसी काम को आप कंप्लीट कर लेते हो, चलो फाइव बाद में लिखूंगा, पहले टू आवर की बात करता हूँ। टू आवर में अगर आप किसी काम को कंप्लीट कर लेते हो तो आप खुद बताना वन आवर में उस काम को कितना करोगे? सर दो घंटे में अगर कंप्लीट होता है तो वन आवर में उसके आधे टाइम में हाफ काम ही होगा कि नहीं होगा? हाँ जी बिल्कुल, हाफ वर्क ही होगा उसका। क्या ये बात आपको समझ में आती है? ठीक है सर, वन बाई टू क्यों हुआ? तो इस बात को समझो, मैथमेटिकली तो मैंने कंप्लीट लिखा है, इसका मतलब टू आवर में अगर किसी काम को आप पूरा करते हो, और पूरे का मतलब वन होता है, पूरे का मतलब वन, एक काम कंप्लीट हुआ, तो टू आवर में अगर वन वर्क होता है यानी कंप्लीट वर्क होता है, तो वन आवर में सिंपल आपका लगेगा सिंस देयरफॉर वाली चीज़ कि जो मल्टीप्लाई वाली चीज़ डिवाइड में जाती है। तो जब वन का निकालना हो, जैसे कि अगर टू पेन का प्राइस इतना है, वन का कितना होगा, तो वही वाला फंडा यहाँ लगेगा कि टू आवर में कंप्लीट काम, कंप्लीट मतलब वन हमेशा याद रखना इस बात को। तो वन आवर में वन अपॉइंट टू, ठीक है, टू नीचे चला गया। इसी बात को यहाँ समझो, अगर किसी काम को आपको करने में फाइव आवर लगते हैं जिसमें आप पूरा काम कर लेते हो, तो बेटा वन आवर में तो उसका वन फिफ्थ ही होगा ना, ठीक है। अगर किसी काम को आप दस दिन में कर लेते हो तो एक दिन में उसका वन टेंथ काम ही कर पाओगे ना। आप खुद सोचो, किसी काम को करने में आपको टेन डेज में आप पूरा काम कर लेते हो, तो बेटा एक दिन में तो उसका वन बाई टेन ही होगा। खुद सोचो, पहले दिन वन बाई टेन किया, अगले दिन वन बाई टेन किया, अगले दिन वन बाई टेन किया, ऐसे करते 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 टेन डेज तक one by ten one by ten करके सबको ऐड करो, टेन बाई टेन आएगा, that is one, full work हो गया है, ठीक है। ये छोटे छोटे कंसेप्ट हैं कि दो लोगों को एक साथ लगाने पर काम जल्दी होता है, दोनों का एफर्ट होता है। दो लोगों को एक साथ लगाने पे वन आवर में कितना काम मिलेगा, जितना दोनों इंडिविजुअली वन वन आवर में करेंगे उसको ऐड कर दो। या मान के चलो कि <clears throat> बोल सकते हो आपकी दो लोगों का एक दिन में टोटल काम कितना होगा, मजदूर आपने घर पे बुलाए करने के लिए काम, दोनों का एक दिन में कितना काम होगा एक साथ अगर बुला ले जाए तो वो एक दिन में कितना करता है, वो एक दिन में कितना करता है, दोनों मिलके वो एक दिन में कंप्लीट करके चले जाएंगे उस चीज़ को। कंप्लीट बोले मतलब अपना अपना इंडिविजुअली परफॉर्मेंस देंगे वहाँ पे और उनका मिला जुला काम होगा, वो एक दिन में टोटल वर्क आपको मिलेगा। क्या ये सारी बातें समझ में आती हैं ये वाला? अब इसी कंसेप्ट को मैं थोड़ा सा रिवर्स के अंदर आपको समझाना चाह रहा हूँ कि जो मैंने लिख के दिया है, अगर आप ये उल्टी बात समझ गए जो अभी बोलूँगा तो मान के चलना आपको इस क्वेश्चन में कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। कोई सोच रहा हो सर सीधा क्वेश्चन कराओ, बेटा मैं तो कराऊंगा नहीं सीधा क्वेश्चन, तेरे को सीधा क्वेश्चन देखना कहीं देख ले, मैं तो कंसेप्ट ही बताने वाला हूँ। आप खुद सोचो कि टू आवर में अगर फुल काम था, वन आवर में हाफ काम होगा, ठीक है। उल्टा बोलें इस चीज को कि अगर वन आवर में हाफ काम होता है तो फुल काम करने में कितना टाइम लगेगा, खुद बताओ। वन आवर में अगर हाफ काम होता है तो फुल काम करने में कितना टाइम लगेगा? सर इसका उल्टा कर देते हैं, टू आवर लगता है, हो रहा ही नहीं हो रहा है, तो इसका उल्टा कर दो, टू आवर में कंप्लीट होगा। मैं कह रहा हूं कि वन आवर में अगर कोई आपको वन फिफ्थ काम करके देता है तो फुल काम करने में कितना टाइम लगेगा, इसका उल्टा कर देते हैं, फाइव आवर में कंप्लीट हो जाएगा। मैं कह रहा हूं कि आपको वन डे के अंदर कोई मजदूर बेचारा लेके आया आप काम करने के लिए, थोड़ा सा वीक था, वन डे में वो अपने पूरे काम का वन फोर्थ ही कर पाता है, वन डे में वन फोर्थ वर्क कंप्लीट कर रहा है, अगले दिन फिर वन फोर्थ करेगा, उसके अगले दिन फिर वन फोर्थ करेगा, उसके अगले दिन फिर वन फोर्थ करेगा। इन टाइप के क्वेश्चन में एक बात को ध्यान रखा जाता है कि एफिशिएंसी में फ़र्क नहीं पड़ता, सेम एफिशिएंटली वो डेली काम करेगा। अगर एफिशिएंसी में फ़र्क पड़ने लग गया तो थोड़ा फिजिक्स घुस जाएगा, वो अपन जा नहीं रहे हैं इसके अंदर। वन डे में अगर वन फोर्थ वर्क करता है तो टोटल वर्क करने में कितना टाइम लगेगा सर? इसका हमेशा रेसिप्रोकल कर दे, चार दिन में खत्म कर देगा। आपको समझ में आ रहा होगा, पहले दिन वन बाई फोर करेगा, अगले दिन वन बाई फोर करेगा, अगले दिन वन बाई फोर करेगा, अगले दिन वन बाई फोर करेगा, टोटल मिला के फोर डेज में one by four, one by four, one by four, one by four मिलके four by four that is one बन गया। यानी कि अगर मुझे किसी का एक दिन का काम पता हो कितना पोर्शन हो रहा है, तो हम टोटल नंबर ऑफ डेज निकाल लेंगे उसका रेसिप्रोकल करके। ये बात समझ में आती है? या हमें टोटल डेज पता हो किसके, या टोटल आवर पता हो काम करने के, तो क्या हम वन का निकाल सकते हैं, वन आवर में कितना काम होगा। अगर आपको दोनों चीज़ निकालनी आ गई तो टोटल पता हो, वन निकालना हो तो उसका अपोन में ले जाओ, ठीक है। और अगर आपको पता हो वन डे का या वन मिनट का या वन आवर का, उसका उल्टा कर दोगे तो आपको टोटल डेज पता लग जाएंगे। ये इन्फॉर्मेशन आपकी सफिशिएंट अब इन क्वेश्चन को करने के लिए, ठीक है। अब आ जाते हैं दोनों क्वेश्चन पे। फर्स्ट वाला क्वेश्चन ncert से आपका, सेकंड क्वेश्चन cbse 2019 के पेपर में आया हुआ है। फर्स्ट क्वेश्चन पे ध्यान दो, टू Water Tap है, ओके जी, कैन फिल अ टैंक। एक टैंक है, मैं प्रैक्टिकल सिचुएशन समझा रहा हूँ, ये टैंक है, इस टैंक में दो Water Tap को लगा के छोड़ दिया गया है। एक का पाइप थोड़ा पतला होगा ऑब्वियसली, एक का मोटा होगा, क्योंकि सेम नहीं लगा रहे, अलग अलग लगा दिए, तो एक पतला एक मोटा तो होगा ही होगा। दोनों मिलकर nine three by eight hour में कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो आप मान सकते हो टैप ए है या टैप बी है, तो आप क्या लिखोगे, टैप ए प्लस बी, या ऐसे मत लिखो, एक बार पहले लिख, पहले समझ लो, ठीक है, मैं थोड़ी लैंग्वेज बना लूँ। Tap A plus B can fill tank in nine three by eight hours, eight nine seventy two plus three seventy five by eight hours. आप खुद सोचो, पूरा काम वो इतने टाइम में कर पा रहे हैं, तो मुझे अगर वन आवर का काम निकालना हो तो मैं रेसिप्रोकल कर दूंगा, क्योंकि मैं आपको कहा था अगर पूरा काम कोई दो दिन में कर सकता है तो एक दिन का काम निकालना हो तो वन अपॉइंट टू काम करेगा नहीं करेगा। रेसिप्रोकल फंडा चलता है, समझ में आ गया होगा। तो आप लिख सकते हो that means work of A plus B, दोनों टैंक को एक साथ लेके चल रहा हूं क्योंकि एक साथ ही दिया हुआ है टू Water Tap का, तो टोटल करने में तो अपॉन वाली फॉर्म देख के आप डर जाओगे, मत देखो। आप ये सोचो कि ए प्लस बी दोनों मिलके टैंक को फिल करते हैं टू आवर में, तो work of A plus B in one hour equal to one by two लिखते कि नहीं लिखते? दो घंटे में पूरा फिल, तो एक घंटे में आधा फिल होगा कि नहीं होगा? तो वन बाई टू वर्क, ठीक है। तो आप इसको ऐसे समझ सकते हो, जो था उसका रेसिप्रोकल करना होता है तो इसका भी क्या होगा, रेसिप्रोकल होगा। तो work of A plus B in one hour होगा एट बाई सेवेंटी फाइव। ये बात समझ में आई कैसे हुआ? दोनों को मिलाकर अगर दो घंटे लग रहे हैं तो एक घंटे में उसका उल्टा करो, हाफ वर्क करेंगे। दोनों को मिलाकर चार घंटे लग रहे हैं तो वन आवर में वन फोर्थ ही कर पाएंगे, जो होता है उसका रेसिप्रोकल करते हैं। तो इसको देख के क्या डरना, दोनों को मिलाकर अगर seventy eight by eight, seventy five by eight hour लग रहे हैं तो दोनों को मिलाकर वन आवर का काम निकालना, हमें तो वन आवर का निकालना है, हमें यूनिट टाइम का निकालना है, वन मिनट का निकालना है, वन आवर का निकालना है, वन डे का निकालना है। यही हमारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होगा। क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था कि दो लोगों को मिला के वन आवर का काम जो होता है वो उसके वन आवर का काम और उसके वन आवर का काम ऐड करने पर मिलता है, वही हमारे क्वेश्चन सोल्व करेगा, ठीक है। तो work of A plus B in one hour this, ध्यान रखना इस चीज को, रिलेशन वन है, काम आएगा। अब आगे चलो, tap of larger diameter takes ten hour less, obviously जिसका डायमीटर लार्ज होगा, मोटा पाइप होगा, कमा टाइम लेगा। तो आप लिखोगे लेट, ये स्मॉलर वाला है, लेट टैप ए, या ऐसे क्यों कर रहे हैं यार अपन, इतना थ्योरी में कौन चल रहा है, नहीं अपन ऐसे चलेंगे। ये है आपका टैप ए, ये है आपका टैप बी, ठीक है। टैप ए का जो टाइम लगता है, टैप ए को टाइम लगता है पूरा फिल करने में, मान लीजिए एक्स आवर, तो टैप बी, टैप ए छोटा वाला है, टैप बी है लार्जर, ब्रैकेट में लिख लो इसको, ये स्मॉलर डायमीटर वाला है, लार्जर डायमीटर वाला है। टैप ए को एक्स आवर लगते हैं तो टैप बी को दस घंटे कम लगते हैं, एक्स माइनस टेन आवर लगते हैं, ब्रैकेट में लेट, ठीक है। अरे यार अगर दो घंटे पूरे करने में लगते इसको तो एक घंटे का काम कितना होता, वन बाई टू। चार घंटे लगते तो पूरा करने में तो वन आवर काम होता one by four, ten hour लगते पूरा करने में तो वन आवर काम होता वन बाई टेन। तो वन आवर वर्क, इसका वन आवर वर्क निकाल रहा हूं मैं आपसे, तो इसका वन आवर वर्क हो जाएगा, जितना भी आवर टोटल लगता है उसको रेसिप्रोकल में लेके जाते हैं। अगर टू होता तो वन बाई टू, थ्री होता वन बाई थ्री, फोर होता वन बाई फोर, और इसका वन आवर वर्क होगा ये निकल गया दोनों का। अब मुझे बताओ ये लाइन किसको किसको समझ में आती है, नहीं आती है। One hour work of tap A plus one hour work of tap B is equal to one hour Work of A plus B. ये तो मैंने आपको स्टार्टिंग से बता रहा हूँ, दो लोगों को अलग अलग काम पे लगाया, एक घंटे में ये कुछ करके देता है, एक घंटे में ये कुछ करके देता है, दोनों को मिलाकर एक घंटे का काम पूछे, दोनों को ऐड करोगे। पेजेस वाला कोई एग्जाम्पल याद करो कि ए आपके टेन पेज लिखता था एक घंटे में, बी आपके टेन, सेवन पेज लिखता है एक घंटे के अंदर, दोनों मिलकर एक घंटे में कितना काम करेंगे, टेन प्लस सेवन, यानी कि ए का वन आवर का वर्क प्लस बी का वन आवर का वर्क वो होगा दोनों का मिलाकर वन आवर का वर्क। ये आपका बेसिक बोल सकते हो, यही आपकी मेन लाइन होती है किसी भी क्वेश्चन की, इस टाइप के क्वेश्चन के अंदर। तो हम अल्टीमेटली इस इक्वेशन तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, उसके लिए हम इस ये निकालने की कोशिश करेंगे, ये निकालने की कोशिश करेंगे। यहाँ वन डे भी हो सकता है, वन डे हो सकता है, वन डे हो सकता है, one minute, one minute, one minute. तो आप मुझे बताओ कि आपने टैप ए का वन आवर वर्क निकाल लिया, हाँ सर पूरा टाइम लग रहा था इसको सिक्स आवर, तो वन आवर में वन बाई सिक्स, पूरा टाइम लगता है टेन आवर तो वन आवर में वन बाई टेन, पूरा टाइम लग रहा है एक्स आवर तो वन आवर में वन बाई एक्स। तो हम one hour work of tap A की जगह पे क्या वन बाई एक्स लिख सकते हैं? बिल्कुल। प्लस टैप बी को अगर ये थ्री आवर में पूरा करता तो वन आवर में वन बाई थर्ड वर्क ही होता, टू आवर में कंप्लीट करता तो वन बाई टू वर्क होता है एक घंटे के अंदर, एक्स माइनस टेन करा तो वन बाई एक्स माइनस, इसका वन आवर का वर्क हो गया ये। और दोनों मिलकर वन आवर में कितना काम कर पाते हैं सर? दोनों मिलकर टोटल टाइम लगाते हैं टेन आवर, तो वन आवर में वन बाई टेन, दोनों मिलकर टोटल टाइम लगाते हैं इतना, तो वन आवर में इतना, तो is equal to eight by seventy five. ये बात समझ लो, यही इस क्वेश्चन की जान है, ये वाली बात कि जितने लोग मिलके काम कर रहे हैं सबका one hour one hour one hour निकाल लो और मिलके वन आवर का निकाल लो, सबका one minute one minute one minute निकाल लो अगर मिनट में हो, मिलके वन मिनट निकाल। अगले क्वेश्चन में और क्लियर हो जाएंगी चीज़ें। अब आपके सामने ये इक्वेशन है, इसको आपको सोल्व करना है। कैसे करोगे? एलसीएम लेके करोगे, तो एलसीएम मैं ले रहा हूँ यहाँ पे, एलसीएम में एक्स भी आएगा और एक्स माइनस टेन भी आएगा, तो ऊपर हो जाएगा आपका एक्स से डिवाइड हो जाएगा ये, तो ऊपर बचेगा एक्स माइनस टेन प्लस का x is equal to eight by seventy five. इधर बात को एक्स प्लस एक्स मिलके बनेगा टू एक्स माइनस टेन और सेवेंटी फाइव आ जाएगा मल्टीप्लाई में, इधर क्रॉस मल्टीप्लाई होके, और एट मल्टीप्लाई ये चला जाएगा उधर, and that is x square minus ten x, bracket open कर लिया मैंने, तो सेवेंटी फाइव टू जा हो जाएगा आपका one fifty x minus seven fifty is equal to eight x square minus eighty x. ठीक है, मैं फिर बोल रहा हूँ इस क्वेश्चन में और कुछ नहीं बचा, अब तो सिर्फ मैथमेटिक्स बचा है आपका, सिंपल वाला नाइन्थ क्लास का एट्थ क्लास का, मेन लाइन ये है, इसको ध्यान रखना। ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करो, सबको उधर लेके जाओ, तो एट एक्स स्क्वायर ऑलरेडी वहाँ पे है, प्लस का वन फिफ्टी उधर जाके माइनस का वन फिफ्टी होगा, तो minus one fifty minus eighty मिलके माइनस का टू थर्टी, और उधर जाके प्लस का सेवन फिफ्टी होगा। इसको आप ब्रेक कर लेना, मल्टीप्लाई करके देखना, सिक्स थाउजेंड आया और two hundred multiply thirty six thousand हो गया, तो आपका हो गया एट एक्स स्क्वायर माइनस का दो सौ एक्स माइनस का तीस एक्स प्लस का सात सौ पचास, ठीक है। इसको आप कॉमन लोगे तो आपने एट एक्स कॉमन लिया तो एक्स माइनस पंद्रह ये हो जाएगा आपका, एट से डिवाइड करो, एट टू जा सिक्सटीन, फोर एट फाइव जा, माइनस का थर्टी कॉमन लिया तो एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव बचना ही बचना है, सेम चलेगा। तो यहाँ से एक तो एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव हो गया आपका और एक हो गया eight x minus thirty equal to zero. जब इसको रखोगे जीरो के इक्वल, दोनों में से कोई भी जीरो हो सकता है, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू निकल के आएगी आपकी एक तो ट्वेंटी फाइव आवर और एक निकलेगी thirty upon eight hour. Thirty upon eight का मतलब होता है आठ तीन चौबीस, ठीक है, और चौबीस के बाद में छः बच गए, आठ सात तो छप्पन, चार आठ पंचालीस। अब आप खुद सोचो, एक्स आपने किसको माना था? सर एक्स माना था हमने छोटे वाले को, स्मॉलर वाले को। तो छोटे वाले में अगर 25 आवर लग रहे हैं तो बड़े वाले में x minus ten fifteen hour लगेंगे, दिस इज योर आंसर. छोटे वाले में अगर 3.75 आवर लग रहे हैं तो बड़े वाले में 3.75 माइनस टेन, नेगेटिव में, नेगेटिव आवर थोड़ी लगते हैं यार, नेगेटिव टाइम लगता है करने में। मैंने काम किया माइनस टेन मिनट में, ये क्या होता है? तो दिस इज रॉन्ग। तो आप लिखोगे if you are taking this, so for larger water tap you will get negative value and that is not possible, तो इसको डिस्कार्ड करोगे, तो दिस इज योर आंसर, ठीक है। अब जिसके मन में जो भी छोटे छोटे डाउट्स उछल रहे हैं वो थोड़ी देर के लिए उस चीज़ को शांत रखें, क्योंकि हम सेकंड क्वेश्चन करेंगे, यहाँ पे आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो एक मूल मंत्र हमें मिला कि अगर दो टैप काम कर रहे हैं, दो लोग काम कर रहे हैं, तो one hour work of A, one hour work of B is equal to one hour combined work of A and B. मतलब अगर ए एक घंटे में, या एक घंटे में छोड़ो, एक मिनट में, वन आवर की जगह वन मिनट ले लो यार, कोई दिक्कत नहीं है, वन मिनट ले लो, वन मिनट ले लो, तो ये भी क्या होगा, वन मिनट। अगर ये एक मिनट के अंदर <clears throat> बोल सकते हो कि टू हंड्रेड, एक सौ बोल सकते हो, क्या बोल सकते हो, वन मिनट के अंदर अगर वन मिनट में ये हंड्रेड स्कीपिंग कर सकता है, उछल कूद कर सकता है, स्कीपिंग रस्सी कूद रहा है, ये वन मिनट में अगर आपको एट्टी स्कीपिंग करके देता है, तो दोनों को अगर एक साथ लगा दो कुछ काम करने में, तो दोनों मिलकर एक मिनट में कितने स्कीपिंग कर लेंगे दोनों मिलकर, इन दोनों का ऐड कर लोगे वन एट्टी करेंगे कि नहीं करेंगे। ये लाइन सबको क्लियर है? अगर है तो आ जाओ।
Two water tap can fill in this, ठीक है, तो आप लिखोगे let we have two water tap A and B, second का solution, let we have two water tap A and B. तो मैं आपको शॉर्ट में समझा रहा हूँ, एक ए है एक बी है, ठीक है, ये लार्जर वाली है और ये स्मॉलर वाली है, कुछ तो डिफरेंस होगा, दे भी रखा है। दोनों मिलकर अगर करती हैं तो ये हो गया ए का इंडिविजुअल, एक हो गया बी का इंडिविजुअल, और मैं आपको ए प्लस बी यहाँ लिख के बता रहा हूँ, ठीक है। टोटल टाइम कितना लग रहा है उसकी बात कर लेते हैं। तो मान लेते हैं लार्जर को जो टाइम लग रहा है स्मॉलर को, तो वहां से इंट लो, larger tap takes two hour less, तो अगर मैं स्मॉलर को एक्स आवर मान लूं टोटल टाइम, तो लार्जर को लगेगा एक्स माइनस टू, और दोनों को मिलकर टोटल टाइम कितना है, ये सबसे बड़े तरीका हो जाएगा इस तरीके से लिखोगे तो। दोनों को मिलकर कितना टाइम लग रहा है सर, दोनों Water Tap को मिलकर लग रहा है इतना टाइम, और ये है क्या, एट वन जा eight plus seven fifteen upon eight, तो दोनों को मिलकर लग रहा है फिफ्टीन अपॉन एट आवर, ठीक है। तो वन आवर वर्क कितना हो गया, आवर ही है ना, हाँ ठीक है। तो वन आवर वर्क कितना हो गया सर, वन आवर वर्क हमेशा निकलता है, अगर टोटल टाइम दो घंटे तो एक घंटे में आधा काम ही किया होगा। टोटल टाइम दो दिन में कोई काम कंप्लीट करता है, एक दिन में आधा काम ही तो कंप्लीट करेगा, ठीक है। तो वन आवर वर्क इसका रेसिप्रोकल होता है हमेशा, तो वन अपॉन एक्स माइनस टू, इसका रेसिप्रोकल करोगे वन अपॉन एक्स, इसका रेसिप्रोकल करोगे एट बाई फिफ्टीन। अब आप खुद सोचो, इसका वन आवर का वर्क प्लस इसका वन आवर का वर्क मिलकर हुआ ना दोनों का वन आवर का वर्क। तो आप नेक्स्ट लाइन में लिख सकते हो now one upon x minus two plus one upon x is equal to eight by fifteen. Reciprocal करके एडिशन होता है, कुछ बच्चे इन लाइन को ऐड कर देते हैं, गलत हो जाता है बेटा, रेसिप्रोकल होके एडिशन होगा, ये ऐड नहीं हो सकते, समझ गए। तो ये आप इसको सोल्व करना, आपको x की दो वैल्यू निकलेंगी और उसी के हिसाब से जैसे अपन ने यहाँ देखा था, हो सकता है कि दो वैल्यू में से एक वैल्यू नेगेटिव बनाएगी दूसरे को, उसको आप डिस्कार्ड कर दोगे, ठीक है। तो इसके हिसाब से अपना चैप्टर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट चैप्टर कौन सा करना है मुझे कमेंट में बताना, वो अपन स्टार्ट करेंगे जल्दी।